यारो, क्रेजी क्रेजी एक्सपरिमेंट देखने के तो सभी दिवान हैं और इसी कारण में आप सब के लिए यूटूब से धुन ढान के लाया हूँ एससे एससे एक्सपरिमेंट जिसे देखने के बाद आप एक ही बात बोलोगे मजाया इसलिए ज्यादा समय नाग गवाते हुए जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं गाइज इतने भी एक्सपेरिमेट आप यहाँ देखोगे उन्हें सिप आपको देखना ही है मेरे सभी दर्शकों से गुजारिस है कि आप इसे घर पर दोराने की कोशिस ना करें नमबर सेवन डा फ्लाइंग जेट ट्रक आपने देनिक जीवन में तो कई ट्रक देखे होंगे जो प्राया फोसिल फ्यूल्स की हल्प से चला करता है लेकिन एक बार आप इस जेट ट्रक की और ध्यान दीजिए जो केवल माचिस की तिलियों और कुछ अस्पार्कलेस की मदद से बनाया गिया है और जब इस जेट ट्रक को टेस्टिंग के लिए लाया गिया तब इसके साथ क्या हुआ चलिए इसी को देखते हैं गाईज मान गें इस ट्रक को जिसमें आग लगाते साथ ही ये ट्रक रोकिट की तरह उड़ा है नमबर शीक्स हैड्रोलिक प्रेस भर्शेस हैंड गरनेट गाईज हैड्रोलिक प्रेस से आप भली भातिप परिचीत होंगे जो किसी भी अबजेक्ट को कुछी सकेंड में कचूमर बना देती है लेकिन तब क्या होगा यारो जब इस हैड्रोलिक प्रेस की खतरनाक मशीन के बीचो बीच हैंड गरनेट को रख देतो चलिए इसी को देखते हैं आपने देखा भायो ये हाइड्रोलिक प्रेस हैंड गरनेट को भी नहीं बक्साब उसको भी कुछी सकेंड में कचूमर बना दिया है दोस्तों सच में ये एक्सपेरिमेंट बहुत ही कमाल की होने वाली है इस एक्सपेरिमेंट में सबसे पहले मिस्टिय निनियर हैकर ने एक गहरी पूल त्यार कर ली और फिर इस कार को किरान के मदद से 50 फिट की उपर तक ले जाया गिया और फिर उसे वहां से छोड़ा गया गाइड ये कार तो पाने में गिरते साथी तेरने लगी और इस कार पर तो पाने का कुछ असल हुआ ही नहीं चलिए इसी कार को फिर से दोबारा पाने में गिराते हैं गाइड आपने देखा ना ये कार को जब दूसरी बार उपर से गिराया गिया तब ये कार पाने में गिरते साथी पाने में डूब गई चलिए दोस्तों जल्दी से इस क्रेजी एक्सपेरिमेंट को देखते हैं इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट में एक ट्वालेट की सीट और करीब एक हजार क्या स्पार्कलस लिया है जो इस ट्वालेट में उपर से लेकर नीचे तक पूरा भरा हुआ है और जब इस पटाका में आग लागया गया तब उसके साथ क्या हुआ चलिए इसी को देखते हैं ओ भाई साब आपने देखा ना गाएज यह हजार आश्पार्कलस कैसे इस ट्वालेट सीट की पर खचे उड़ा दिया यारो अगर मैं आपसे कहूँ कि यह एक नाव है तब क्या आप इस बात को मानोगी नहीं ना कोई नहीं एक बार आप इस वीडियो गिलिप को देख लो मानगे ना दोस्तों कि सच में एक छोटा नाव का फरकार है जो पाने में खुद बाखुद तेरती है गाइज जितनी सिंपल यह नाव दिखती है उससे भी ज्यादा असानी से यह नाव बन कर त्यार हो जाती है बैसेकली इस नाव के लिए खाली बोतल दो लकडी का टुकड़ा और कुछ रबबड की जोरत होती है जिसे आप असानी से बना सकते हैं नमबर टू स्लो मो विट बैलून दोस्तों यह एक्सपरिमेंट अब तक का सबसे बेस्ट एक्सपरिमेंट होने वाला है जिसे देखने के बाद आपका वीडियो एक्षन कुछ आइसा ही होने वाला है गाइज एक बार आप इस वीडियो क्लिप को देख लीजिए जराई से भी देखे लिए जिए क्यों गाई चोग गैना इस बैलन की स्लो मो वीडियो देख कर इसके लिए एक लाइक तो बनता ही है और इस वीडियो की सबसे लास्ट एक्सपेरिमेंट नमबर वन सुतली बम विथ पेट्रोल गाईज हम यह तो जानते हैं कि जो पेट्रोल होती है उसमें तुरांत आग पकड़ती है जिसके कारण अगर हम बम को पेट्रोल के साथ बलास्ट करवाएं तो यह जमिन पर आग लगा सकती है इसलिए इन दोनों को अगर हम हवा में बलास्ट करें तो क्या होगा चलिए इसी को देखते हैं और जब इन दोनों पेट्रोल और बॉम को ड्रॉन से कनेट कर दिया गया है और जब इन्हें उपर लेदा कर ब्लाश करवाया गया तो उसके साथ क्या रियक्शन हो आप पूदी देख सकते हैं इन सभी में से आपो कौन से एक्सपरिमेंट सबसे अच्छी लगिया है कमेंट में जरूर लिखें धन्यवाद